हेलो दोस्तों केसे हुआ आप सभी लोग तो आज कोड़े मैं आपको एफाय रॉयल पास के वीक त्री के सारे मिशन्स डीटेल में एकस्प्लेन करूगा और इजी टिप्स और ट्रिक्स बताऊंगा जिससे आपके मिशन जल से लदी कम्प्लीट हो जाएंगे अगर आपने लगा हसा है जांगा अन्रेंक लगाँ दोस्तों लिविक लगाऊ यह हैंट ट्रॉटेंग हो जाएंग्प लेंड ऑने-डियल यह से डीयों दिख़ाई ऑने-ट्रॉफट हैंस मिलेटरीया और एक बार दोस्तों उतरना है कौन से भी च्छत पर, इसके लिए क्या करें, सबसे बेस्ट आप अन्रैंक लगाए, इरेंगल लगाए और मैच को स्टार्ट कर दे, फिर दोस्तों आपको क्या करना है, मिलिटरी बेस के च्छत पर आप देख सकते कौन से भी च्छत पर आपको बस उतर जाने, जैसे आप उत जाएगा, फिर नेक्स्ट मिशन है, इस कार्ड के लिए, फिनिश एन एनिमी फ्रम 100 मिटर आवे, टू टैम्स इन क्लासिक मोर, तो दोस्तों हमें एनिमी को 100 मिटर के दूरी से दो बार दोस्तों फिनिश करना है, तो आपको बस दोस्तों दूर से एनिमी को फिनिश करना है, या फिर आप एनिमी को मार के भी भाग सकते हो 100 मिटर की दूरी पर फिर ये भी मिशन हो जाएगा फिर नेक्स्ट मिशन है 60 RP points के लिए और ये repeatable है week 3 only spend 100 minutes in matches तो जोस्तो जैसे आप बिजमाई को खेलेगे rank matches, unrank matches, arena matches तो वेसे वेसे minutes add होंगे और आपको RP points मिलते जाएंगे तो अब फिलाल में week 3 EZ mission license के वेसे दिखाई दे रहा है तो दोस्तो ये mission आप 18 March के बाद complete कर पाऊगे फिर next mission है 150 RP points के लिए और ये friend boost है rescue teammates 10 times in classic mode तो दोस्तो फ्रेंड boost का मतलब ये होता है कि अगर आप आपके royal pass के दोस्त के जाती mission complete करोगे तो उसने भी किया तो भी आपकी 0 by 10 में add हो जाएगा और आपने किया तो उसकी इसमें तो उन्हेंने कहा है rescue करना है तो rescue का मतलब revive होता है तो सबसे best रहेगा आपके दोस्त को ले लो और दोस्तो आप लिविक के अंदर केलो क्योंकि लिविक map के अंदर जल्दी दोस्तो आपका rescue हो जाएगा मैंने इसके पर एक वीडियो बनाई है तो आप आई बटन पर देख लेना एक मैच में ही आपका ये 10 रिवाईव का हो जाएगा फिर next mission है 60 RP points के लिए और ये friend bonus है तो इसका मतलब यह होता है अगर आप आपके royal pass के दोस्तों के जाद mission complete कर गए तो आपको extra RP points मिलेंगे finish 5 enemies with M249 in classic mode तो आप देख सकते हो ये M249 गणने तो इससे total हमें 5 enemies मानें classic mode में तो आप rank के अंदर भी कर सकते है या फिर unrank फिर next day 60 RP points के लिए और ये team boost है मतलब अगर आप squad के अंदर खेलोगे squad ने किस ने भी किया तो भी 0 by 6 में add हो जाएगा तो squad के अंदर ही खेलना open airdrop 6 times with teammates in classic mode दोस्तों हमें 6 airdrops को open करना है दोस्तों आप क्या करो match लगाओ classic कौन सी भी rank या unrank और दोस्तों जाज स्याद airdrop लूटो फिर नेक्स्ट मिशन है 60 RP points के लिए pick up AKM in 5 matches in classic mode तो आप देख सकते हो AKM तो ये total 5 matches में 5 बार उठाना है फिर नेक्स्ट मिशन है 60 RP points के लिए use the shadow blade, sky tether hook और proxy scout 15 times in classic mode shadow force तो ये new mission दिया है तो दोस्तों नए mode से related तो इसके लिए आप को गया करना है दोस्तों rank के अंदर इन तीनों में से कौन से 20 में खेलना है तो मैं आपको इरेंगल का दिखादू तो जैसे match start हो जाए तो आप देख सकतो ये 3 location है या फिर कहा भी उतर सकते पर mostly इन 3 location पर ही जाओ आप देख सकते में आ गया हो फिर loot करना start कर दो तो आप देख सकते loot लुट लुट आपको ये Spider-Man जैसे मैं कहूंगा Spider-Man जैसे आप 15 बार बस यूज करो 5-5 सेकेंड का टाइम रहता है फिर आपका ही mission हो जाएगा या फिर आपको आई बटन पर इसके ओपर भी एक वीडियो दे दूंगा वो ज़रूर चेक आउट करना फिर next mission है 60 RP points के लिए week 3 only long into the game on a total of 3 days तो दस्तो week 3 के अदर बस तीन दिन game को open करना है फिर ये भी हो जाएगा फिर next है 30 RP points के लिए pick up extended quick draw mag one time in classic mode तो आप देख सकतो ये extended quick draw mags होते तो इन में से कौन सा भी एक उठाओ फिर next है finish enemy with M416 in classic mode तो आपकी favorite gun M416 से एक enemy मारना है और last है use medic kit one time in classic mode दोस्तों ये देख सकतो वीडियो को लाइक कर दे चैनल को भी सब्सक्राइब करके मिलता हूं मैं आपको week 4 के missions के वीडियो के साथ तिल देन स्वी बाई बाई थैंक्स फॉर वाचिंग